मेरे परिवार जनो मुझे बहुत तकलीफ होती है जब मैं देश में कहीं भी बेटियों के साथ हो रहे हैं अन्याय को देखता हूं उसके बारे में सुनता हूं लेकिन राजस्तान में तो कॉंग्रेस सरकार ने बेटियों से अन्याय की परंपरा ही बना दी है यहां बाड़बेर में दलीत महिला से दुस्कर्मकर उस पर एसिड डाल दिया गयाता है सूरतगड में महिला की हत्या कर शव रोड पर फैक दिया जाता है भिलवाडा में गैंग रेप के बार बच्ची को भट्टी में जला दिया जाता है और जंबारामगड में महिला को जिन्दा जला दिया जाता है इसलिए ही आज राजस्तान की माताए बहने बेटियां कह रही है भाजपा को लाना ही है उनको भरोचा है भाजपा आएगी महिला सुरक्षा लाएगी मेरे परिवार जनों मेरी माताए बहने बेटियां भी जानती है कि मोदी उनको दी हुई हर गारंटी पूरा कर रहा है बीते नव वर्षों में भाजपा सरकार ने ही बेटियों के लिए सहिनी स्कुलों के सेना के अगरी मोर्ते में तहिनाती के दरवाजे खोल दिये है केंद्रिय पुलिस बलों में महिलाओं के संकिया दोगुनी की जा चुकी है देजबर में पुलिस सिस्टिम में 33% महिलाओं की भरती को भाजपा सरकार प्रोथ्षाइद कर रही है अब लोगसभा और विदान सभा में भी 33% सीटों में बेहनों को आरक्षन की गारंटी मोदी ने पूरी की है कॉंग्रेस कितने दसकों से आरक्षन के नाम पर बेहनों से वोट मांगती रही आप से वोट मांगती थी और संसद में अपने साथियों से बील को फड़वाती भी थी यह तो मोदी है और आपका मोदी पर आशिरवाद है जो इस बार इनको समर्धन करना पड़ा वरना इनकी मानसिक्ता क्या है यह आप देखी रहे हैं कॉंग्रेस के गमन या गड़बंदन के नेता महिलाओं को लेकर कैसी कैसी अपमानित करने वाली बाते कर रहे हैं यह आए दिन हम देख रहे हैं यह इस कानून से बहुत नाराज है यह चाहते ही नहीं कि महिलाओं को उनका हक मिले इसलिए बहादे बना रहे हैं जाति धर्म के नाम पर भरभ भैला रहे हैं मेवार की राजस्तान की विवाब बेटियों को अपने वोट से कॉंग्रेस की साजिस का जवाब देना है आपको अपने घर में अपने परिवार के सदस्यों को भी कॉंग्रेस की साजिस के बारे में बताना है